क्रिकेट मौजूदा समय में दुनिया के सबसे लोकप्रिय खेलों में से एक है, लेकिन क्रिकेट के मैदान पर अक्सर कई बड़े हादसे होते रहते हैं। इस दौरान कई खिलाड़ी जान भी गंवा चुके हैं। एक लाइव मैच के दौरान अचानक एक होनहार भारतीय क्रिकेटर की मौत हो गई, जिसकी कमी Team india को बहुत खलेगी। इस होनहार बल्लेबाज की तुलना Rohit sharma, सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग और Yuvraj singh जैसे दिग्गज बल्लेबाजों से हो रही थी। आपको बता दें कि दुनिया भर में फैली महामारी की वजह से फिलहाल लगभग सभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों को अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया जा चुका है। लगभग चार महीने से कोई भी अंतर्राष्ट्रीय मैच नहीं खेला गया, जिसकी वजह से कई नए क्रिकेट खिलाड़ियों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो चुका है। हालांकि क्रिकेट जगत के लिए अच्छी बात यह है कि इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच 8 जुलाई से शुरू हो रही टेस्ट सीरीज के साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट की शुरुआत हो रही है। उम्मीद है अब जल्द ही बीसीसीआई भी आईपीएल का नया शेड्यूल जारी करेगी। आपको बता दें कि महामारी की वजह से फिलहाल दुनिया की सबसे लोकप्रिय क्रिकेट लीग आईपीएल को अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया जा चुका है। जानकारों की माने तो बीसीसीआई आईपीएल को लेकर जल्द ही कोई बड़ा फैसला लेगी। माना जा रहा है कि Ipl 2020 का आयोजन सितंबर अक्टूबर में हो सकता है। हालांकि काफ़ी कुछ निर्भर करेगा महामारी के नियंत्रण पर। आने वाले दिनों में महामारी पर नियंत्रण संभव हुआ तो निश्चित तौर पर Ipl 2020 का आयोजन हो सकता है। इस बीच भारत के एक होनहार क्रिकेटर के अचानक निधन के बाद भारत समेत पूरे क्रिकेट जगत को बहुत बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें, एक वनडे लीग मैच के दौरान वीरेंद्र नाइक नामक बल्लेबाज की अचानक मौत हो गई। पूरे मैच में शानदार बल्लेबाजी करने वाले वीरेंद्र की पवेलियन लौटने के बाद अचानक मौत हो गई। आपको बता दें कि छियासठ रनों की शानदार पारी खेलने के बाद वीरेंद्र नाइक विकेट के पीछे कैच आउट हुए थे, लेकिन बताया जा रहा है कि वीरेंद्र अंपायर के फैसले से नाखुश थे। उन्हें लगा था कि गेंद उनके बल्ले का किनारा नहीं ली थी। वीरेंद्र जैसे ही पवेलियन लौटे, उनका सिर दीवार से टकरा गया और वह नीचे गिर पड़े, जिसके बाद साथी खिलाड़ियों ने उन्हें अस्पताल तक पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। ऐसे होनहार बल्लेबाज को खोना भारत के लिए बहुत बड़ा झटका है।